सो हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बिहार सरकार द्वारा एलडीसी का फॉर्म निकाला गया है, जो टोटल ग्यारह हज़ार पोस्ट के लिए निकाला गया है। इसमें आपको टाइपिंग की ज़रूरत है। तो आज इसके वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ एलडीसी का फॉर्म जो आया है टोटल ग्यारह हज़ार पोस्ट। तो वीडियो को स्किप नहीं करोगे, पूरा पीडीएफ पढ़ के मैं बताऊँगा। जो जो इंपॉर्टेंट बातें हैं जो आपको जानने की ज़रूरत है वो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। ये कोई भी स्टेट के फॉर्म लड़के अदर स्टेट के भी लड़के फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। तो जो भी लड़के अदर स्टेट से भी है, चाहे यूपी से हो, बिहार से हो, चाहे वो राजस्थान से हो, झारखंड से हो, कहीं से भी हो, वो इस वीडियो को स्किप नहीं करोगे क्योंकि सभी के लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं टोटल कितना पोस्ट निकला और किस पद के लिए है। इसमें टोटल आपको जो विभाग दिया गया है, आपको इसमें टोटल 22 विभाग के द्वारा इसमें आपको टोटल 22 डिपार्टमेंट में आपको एलडीसी की पद दी जाएगी, नौकरी आपको होने वाली है। 22 डिपार्टमेंट, इसमें आपको श्रम विभाग है, मद विभाग है, गृह विभाग है, सारे विभाग है। आप पीडीएफ में पढ़ के देख सकते हो। ये जो जो दिया गया है, ये पद का दिया गया है, किस किस विभाग में आपकी नौकरी होने वाली है। तो ऐसा नहीं है कि आप पीडीएफ पढ़ना, देखो पद का नाम किस विभाग में होगा, और आपको कंप्यूटर नॉलेज, मतलब आपको कंप्यूटर पर टाइपिंग आपकी ज़रूरी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कंप्यूटर टाइपिंग आपको आना चाहिए। और आपका मैं इस वीडियो में आपको डोमिसाइल, इस वीडियो में मैं आपको डोमिसाइल, कास्ट कब बनवाना है, इस सारा बताने वाला हूँ, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट ये ज़रूरी है, क्योंकि फॉर्म फिलअप करने के समय आपको डोमिसाइल नंबर और कास्ट नंबर आपको देना है, इसलिए मैं आगे बताने वाला हूँ, सारा मैं पढ़ के दिखाऊंगा। आप देख सकते हो इसमें टोटल ग्यारह हज़ार पोस्ट निकला हुआ है। चलो हम बात करें शैक्षणिक योग्यता क्या है इस फॉर्म के लिए। आपको सबसे इम्पोर्टेंट है कि आपको क्या क्वालिफिकेशन आपको मैं बताने वाला हूँ। इसमें आपको ट्वेल्थ पास होना अनिवार्य है। आप किसी भी स्टेट से, कि भारत में कहीं भी हो, आप अगर ट्वेल्थ पास हो कि फॉर्म के लिए आप एलिजिबल हो, ठीक है। आरक्षण किसको दिया जाएगा? आरक्षण के लिए आपको अगर आप बिहार के स्थायी निवासी हो तो आपको आरक्षण दिया जाएगा, अगर आप बिहार से नहीं हो तो आपको as a general candidate treat किया जाएगा। जितनी भी जनरल की सीट है, टोटल आपको पाँच हज़ार जनरल की सीट है, इसमें आपको फाइट करना होगा। बहुत लोगों के मन में चलता है कि सर टेन परसेंट, सर ट्वेंटी परसेंट, ऐसा कुछ नहीं है। जो भी जनरल सीट है पाँच हज़ार, उसमें आप अदर स्टेट के कोई भी लड़के हो ये फॉर्म फिलअप कर सकते हो और इस सीट में फ़ाइट कर सकते हैं। अच्छी नौकरी है, जिनको अगर है कि आपको टाइपिंग में अच्छा है तो आप फॉर्म को भर सकते हो। ये आपको बहुत जल्द सत्ताईस सितंबर से फॉर्म फिलअप कराया जाएगा। तो मैं बताने वाला हूँ, देखो आप देख सकते हो आरक्षण कोटि का यहाँ पे आपको लिखा गया आरक्षण। जब आरक्षण फॉर्म फिलअप करोगे ना, अगर आप बिहार राज्य के बाहर के निवासी अभ्यर्थी हो तो आरक्षण का लाभ देय नहीं होगा। अगर आप आरक्षण लेना चाहते हो तो आपको फॉर्म भरने के समय आपको प्रमाण पत्र का नंबर, मतलब डोमिसाइल हो, या कास्ट हो, आपको इसका सीरियल नंबर फॉर्म भरने के समय देना होगा। तो जो भी लड़के हैं जो फॉर्म फिलअप करना चाहते हैं वो जल्द से जल्द डोमिसाइल कास्ट सर्टिफिकेट बना ले। अब हम लोग बात करते हैं कि इसमें आपको क्या एज क्या है, एज क्वालिफिकेशन क्या दिया गया है। इसमें आपको 37 इयर्स फॉर जनरल, अगर आप जनरल से हो तो 37 इयर्स, अगर आप ओबीसी हो तो 40 वर्ष, अगर आप एससी एसटी हो तो आपको 42 वर्ष का एज आपको दिया गया है। कट ऑफ एज क्या है इसका, कट ऑफ एज आपको दिया गया है टोटल इसमें से 1 अगस्त 2023। अगर आप एक एक आठ तेईस में सैंतीस वर्ष क्रॉस नहीं किए हो तो ये फॉर्म फिलअप कर सकते हो। इस डेट से क्रूशियल से आपका सैंतीस साल उम्र नहीं होना चाहिए, उसके ऊपर नहीं होना चाहिए। इसमें हम लोग बात करते हैं कि आपको एग्जामिनेशन शुल्क कितना लगेगा। अगर आप जनरल हो तो पाँच सौ चालीस रुपये लगेंगे। उसके बाद ये सारा आप कैटेगरी देख सकते हो कि क्या आपको पैसा लगने वाला है, ठीक है। अब हम बात करते हैं परीक्षा कैसे होगा। चलो हम बात करते हैं अब इसमें एग्जामिनेशन का पैटर्न क्या है। अगर आप इसमें अगर चालीस हज़ार से ऊपर लड़के फॉर्म फिलअप करते हैं तो टोटल इसमें एक एग्ज़ाम पहले होगा, फिर सेकेंड एग्ज़ाम होगा। एक एग्ज़ाम जो फर्स्ट एग्ज़ाम होगा उसका मेन क्या पूछा जाएगा, इसमें आपको समान जीके होगा, समसामयिक विधि होगा, भारत और उसके पड़ोसी देश, समान एक विज्ञान एवं गणित और मानसिक दक्षता। मतलब आपको जीके और जनरल नॉलेज और गणित और आपको रीजनिंग, टोटल चार चैप्टर पढ़ना होगा, चार चीज़ पढ़ना होगा। क्या क्या पढ़ना होगा बता देता हूँ आपको। जीके पढ़ना होगा, साइंस पढ़ना होगा, मैथ्स पढ़ना होगा और रीजनिंग पढ़ना होगा। ये चार आपको पढ़ना होगा इसको फॉर्म फिलअप करने के लिए। इसमें आपको 40% इसमें आपको कट ऑफ दे दिया गया है। इसमें आपको इतना परसेंटेज नंबर में मिनिमम लाना होगा आपको पास करने के लिए। अगर इससे कम लाओगे तो आप इसमें पास नहीं करोगे। तो इस वीडियो में समझ में यही आता है कि आपको इसमें 40% नंबर मार्क्स लाना होगा। मैंने आपको टोटल सिलेबस भी बता दिया इस वीडियो में क्या सिलेबस है और कास्ट सर्टिफिकेट बनाना है, कब बनाना है, जल्द से बनवा लेना है, बता दिया मैंने। तो यह पूरा पीडीएफ अगर आपको ज़रूरत होगा तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो फॉर्म बहुत अच्छा है, तैयारी में लग जाएं क्योंकि बहुत बड़ा वैकेंसी आया हुआ है। तो वीडियो कैसा रहा कमेंट करके ज़रूर बताना, कुछ प्रॉब्लम हो तो फिर भी कमेंट करना है। तो इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में मिलते हैं। अभी के लिए सभी को गुड नाइट।